नमस्कार, जय हिंद, सलाम। लगभग एक से डेढ़ महीने के अंतराल के बाद या कहें कि इस लंबे चौड़े गैप के बाद Jamia मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी की तरफ से पीएचडी के इंटरव्यू को लेकर नया अपडेट आ गया है। एक अप्रैल का ये अपडेट है और साथ ही साथ में कुछ और अपडेट भी आए हैं जो 31 मार्च और 2 अप्रैल के आसपास आए हैं। कौन से अपडेट है और किस डिपार्टमेंट की बात होने वाली है उसको लेकर वीडियो को लास्ट तक देखने की जरूरत नहीं है। जितना आपके पास समय और जितनी समझ है उतना वीडियो देखिएगा और वीडियो देखने के उपरांत में कुछ सवाल पैदा हो जाए आपके दिल में, दिमाग में, लीवर में, किडनी में, कहीं भी शरीर के हिस्से में, उस सवाल को पूछ लीजिएगा। और वीडियो को शेयर करने की ज़रूरत लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अपनी बुद्धि समझ विवेक के अनुसार कीजिएगा। और अब है सूचना का पहला भाग जो कहता है कि मैं सभी डिपार्टमेंट का लिंक आपको नहीं दे पाऊंगा क्योंकि 73 डिपार्टमेंट के संबंध में सूचना आई है। कितना? 73, 70 प्लस 3 यानी कि 73 नोटिफिकेशन का लिंक देना मेरे लिए संभव है, लेकिन उसको टाइप करने में, कॉपी पेस्ट करने में समय बहुत लग जाएगा। इतना समय है नहीं मेरे पास भी और आपके पास भी। इसीलिए वेबसाइट पर जाकर अपने डिपार्टमेंट की लिस्ट को आप ज़रूर चेक कर लेंगे और लिस्ट में कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। और दूसरी बात है, वीडियो में जो बताऊंगा आगे कौन से डॉक्यूमेंट आपको लिए ज़रूरी है और PPT Synopsis प्रेजेंटेशन में से क्या-क्या मांगा है, कब तक मांगा है, कैसे सबमिट करना है और क्या उसकी लास्ट डेट है। ठीक है, हो गई बकवास खत्म, इंट्रोडक्शन खत्म, वीडियो हो गया है खत्म। पहली चीज कि सभी डिपार्टमेंट के बच्चे ध्यान से सुनेंगे कि पहली बात तो ये है कि इंटरव्यू जो भी आपका होगा पीएचडी का, उसका अभी शेड्यूल नहीं आया है। ठीक है, कोई डेट नहीं आई है कि इंटरव्यू किस डेट में होगा। जब शेड्यूल आएगा आपको बता दिया जाएगा। दूसरी बात, जो भी बच्चे इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हुए हैं वो बच्चे अपना रिजल्ट, उस नाम को अपना जो रिजल्ट है लिस्ट में देख लेंगे और लिस्ट का लिंक कहाँ मिलेगा वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। बस आपको अपने कोर्स के अकॉर्डिंग लिस्ट को वेरीफाई कर लेना है। ठीक है, तीन चार चीज़ें हैं आपको वहाँ फिलअप करनी होंगी, जैसे कि मैं बताता हूँ, देख के देख के बताता हूँ। हाँ, आपको अपना कोर्स को चूज़ करना है, उस लिंक पे जाके वहाँ पीएचडी कर लेना है। और फिर पीएचडी करने के बाद नीचे आएगा डिपार्टमेंट। मान लीजिए आपका डिपार्टमेंट सोशोलॉजी है, उसको फिर सेलेक्ट करिएगा, या फिर मान लीजिए आपका डिपार्टमेंट संस्कृत है, उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। ये तीन चीज़ करने के बाद में पीएचडी कोर्स और नीचे कैप्चा होगा, उस कैप्चे को फिल करिएगा। नीचे का ऑप्शन होगा सर्च का, उसको सर्च करिएगा। उसके बाद तीन चार लिस्ट खुल जाएंगी कि आपका नाम लिस्ट में है या नहीं, उसको चेक कर लेंगे ढंग से। उसमें आपको कुछ बातों को नोट करना है, यानी कुछ बातों को देख लेना है, जैसे कि कौन सी बातों को आपको देखना है। आपको अपना एप्लीकेशन आईडी देखना है, अपना रोल नंबर देखना है और आपका चयन मेन डिसिप्लिन में हुआ है या अलाइड डिसिप्लिन में हुआ है, इसको ध्यान से आप लोग देख लेंगे, वेरीफाई कर लेंगे। ठीक है, इस लिस्ट को देखने के बाद, समझने के बाद अब क्या करना है आपको, अब ये करना है आपको कि अपने सभी एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स की एक पीडीएफ फाइल बनाइएगा। अपने सभी ये कौन से डॉक्यूमेंट, सवाल तो ये भी होगा, पहले एकेडमिक डॉक्यूमेंट को सुन लीजिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको ईमेल के माध्यम से सबमिट करने हैं और कहाँ करने हैं आगे बताऊंगा। डॉक्यूमेंट के लिए सुन लीजिए, टेंथ, ट्वेल्थ, यूजी, पीजी के सभी एकेडमिक डॉक्यूमेंट, मार्कशीट और सर्टिफिकेट, डिग्री, सर्टिफिकेट जो भी है आपके पास। यदि आपके पीजी का फाइनल रिजल्ट नहीं आया है तो तीन सेमेस्टर का रिजल्ट ध्यान रखिएगा, तीन सेमेस्टर का रिजल्ट आपको सबमिट करना होगा। और यदि पीजी का रिजल्ट आ चुका है तो उसको भी लगा दीजिएगा, और पीजी का फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट लगाएंगे तो ज़्यादा आपके लिए बेटर होगा, ठीक है। ये हो गए एकेडमिक डॉक्यूमेंट। इसके अलावा आप जिस भी कैटेगरी में आते हैं, एससी है, एसटी है, ओबीसी है, जो आपने फॉर्म भरा, फॉर्म में अपनी कैटेगरी लगाई होगी, उसका प्रूफ लगा दीजिएगा, ठीक है। एक और चीज़ कि आपका यदि नेट है, जेआरएफ है, सेट है, गेट है, जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म में अप्लाई करते हुए लगाया होगा, उसका भी प्रमाण लगा दीजिएगा। अगली चीज़, आपने यदि एंट्रेंस क्वालिफाई किया है तो उसका भी रिजल्ट लगाइएगा। और यदि आप एग्जाम्प्टेड कैटेगरी के थ्रू इंटरव्यू के लिए चयनित हुए हैं, आपका सिलेक्शन इंटरव्यू के थ्रू, एंट्रेंस के थ्रू नहीं, एग्जाम्पशन के थ्रू हुआ है, तो उस एग्जाम्पशन का आधार क्या है, उसका प्रमाण, उसका सर्टिफिकेट भी आपको लगाना होगा लिस्ट में, ठीक है। और एक और चीज़, आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म भी लगाना होगा, ठीक है। तो सभी एकेडमिक डॉक्यूमेंट, कैटेगरी का सर्टिफिकेट्स और, और एप्लीकेशन फॉर्म, कैटेगरी का सर्टिफिकेट, हाँ, और नेट जेआरएफ जो भी है, सेट गेट जो भी है उसका लगाइएगा। एनएफएससी है, एनएफएसटी है, एनएफओबीसी है, या फिर एनएफपीडब्ल्यूडी है, जो भी आप कैटेगरी में आते हैं उसके सर्टिफिकेट भी लगा दीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा आपको अपना प्रपोजल यानी कि रिसर्च प्रपोजल Synopsis भी उसमें अटैच करना होगा। ये सभी डॉक्यूमेंट को बनाइएगा और ईमेल के माध्यम से भेज दीजिएगा डिपार्टमेंट में, जिस भी डिपार्टमेंट में आपने अप्लाई किया होगा। याद रखिएगा कि कुछ बच्चों ने अप्लाई किया होगा मेन डिसिप्लिन में और कुछ बच्चों ने अलाइड डिसिप्लिन में। तो आपको अपने ये डॉक्यूमेंट कहाँ सबमिट करने हैं प्रॉपरली, उसके लिए अपने उस डिपार्टमेंट में फ़ोन करिएगा, मेल करिएगा, मिलने जाइएगा या किसी को भेजिएगा, और फिजिकल मोड पर भी सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। ये ईमेल का माध्यम मैं उन बच्चों के लिए बता रहा हूं जो दिल्ली में नहीं आ सकते हैं या दिल्ली से दूर रहते हैं या जिनके लिए ट्रैवलिंग करना संभव नहीं होता है, खासकर जो बच्चे मैरिड होते हैं उनके लिए थोड़ी दिक्कत हो जाती है, जॉब में होते हैं, तो उनके लिए ईमेल का ऑप्शन रखा गया है। और यदि ईमेल को भेजने में आपको तकलीफ होती हो, आपके आसपास सुविधा ना हो कैफे की, तो आप अपने डिपार्टमेंट के एड्रेस पर बाय पोस्ट भी इन डॉक्यूमेंट्स को भेज सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जो बच्चे दिल्ली में रहते हैं, दिल्ली एनसीआर के आसपास रहते हैं और जिनका आना जाना संभव हो सकता है Jamia मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी में, तो फिजिकल मोड में अपने पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में ये सारे डॉक्यूमेंट्स को एक फाइल बनाइएगा या एक लेटर ए फोर का लीजिएगा, उसमें पोस्ट कर, पैकेज करके और डिपार्टमेंट में सबमिट कर दीजिएगा और एक फोटोकॉपी भी करवा लीजिएगा, रिसीविंग वहां से मिलेगी, उसको साथ में रख लीजिएगा, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट आपको रख लीजिएगा। और एक चीज भूल गया ध्यान से, जो बच्चे बाय पोस्ट डॉक्यूमेंट को भेजेंगे या फिर ऐसे बच्चे जो फिजिकल मोड पर जाकर यानी कि हैंड टू हैंड डॉक्यूमेंट को सबमिट करने जाएंगे, रिसर्च प्रपोजल की 10 कॉपी आपको लेकर जानी है, यानी कि सबमिट करनी है, ध्यान रखिएगा। और दूसरी बात यह है कि बाय चांस मान लीजिए आपने एक ही कॉपी भेज दी है तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन जब आपका इंटरव्यू होगा, जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा, जिस समय भी होगा, मैं आपको बता दूंगा एडवांस में, ठीक है, तो अपने इंटरव्यू के समय अपने Synopsis की 10 कॉपी पास में रखिएगा और इंटरव्यू से पहले वो सबमिट भी हो जाएंगी। एक से दो कॉपी अपने पास भी स्वयं रखिएगा, ठीक है। एक और बात सुरक्षा के दृष्टिकोण से बता देता हूं, नोटिफिकेशन में नहीं है, ये मेरा सुझाव है, मानना और इग्नोर करना दोनों ही आपके बुद्धि पर डिपेंड करता है। जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे आप, उन सभी की फोटोकॉपी अपने पास रखिएगा, पहली बात। दूसरी बात, सभी डॉक्यूमेंट को सेल्फ अटेस्ट जरूर करिएगा, दूसरी बात। और अगर डॉक्यूमेंट आप बाय पोस्ट भेज रहे हैं या फिजिकल मोड पे देने जा रहे हैं तो अपनी पासपोर्ट साइज फोटो भी उसमें जरूर भेज दीजिएगा, तीसरी बात। चौथी बात, अगर आपने एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्वालिफाई किया है तो एंट्रेंस से पहले आपका एक एडमिट कार्ड आया होगा, उसको भी उसमें भेज दीजिएगा, क्योंकि कारण मैं इसलिए बता रहा हूं इन सबके लिए कि बाय चांस हो सकता है आपके डॉक्यूमेंट खो जाए, ना पहुंचे, ठीक है, तो उसकी सुरक्षा के दृष्टिकोण से ये मैं बता रहा हूं कि हो सकता है कि Jamia में लगभग डेढ़ सौ के करीब डिपार्टमेंट है, अलग अलग कोर्सेज चलते हैं, आपका डॉक्यूमेंट कहीं शिफ्ट हो जाए उल्टी सीधी जगह पे, तो इसीलिए सुरक्षा दृष्टिकोण से मैंने आपको ये बताया है, ठीक है। तो सभी डॉक्यूमेंट की लिस्ट, अपना प्रपोजल किस डेट तक भेजना है, 10 अप्रैल 2023 लास्ट डेट है। जो भी आपका डिपार्टमेंट है, जो भी आपका डिसिप्लिन है, चाहे आपका अलाइड डिसिप्लिन हो या मेन डिसिप्लिन हो, ठीक है, या आपका कोई भी डिपार्टमेंट हो, सभी डिपार्टमेंट के बच्चों में ये सभी डॉक्यूमेंट प्रपोजल के साथ भेजने की लास्ट डेट है 10 अप्रैल 2023। फिजिकल मोड पे शाम 5 बजे तक आप भेज दीजिएगा, क्योंकि ये 5 बजे तक ही डॉक्यूमेंट डिपार्टमेंट वगैरह खुलते हैं Jamia में, ध्यान रखिएगा, वैसे सरकारी यूनिवर्सिटी है, ठीक है, केंद्रीय है। और यदि फिजिकल मोड के अलावा अगर आप ईमेल से भेजना चाहते हैं, बाय पोस्ट भेजना तो याद रखिएगा दस मार्च सॉरी दस अप्रैल के बाद अगर 11 अप्रैल को आपका डॉक्यूमेंट पहुंचता है तो आपका डॉक्यूमेंट रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आपका डॉक्यूमेंट रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो कोशिश करिएगा कि आप इंडिया में कहीं भी रहते होंगे, कम से कम 2 से 4 दिन लगते हैं डॉक्यूमेंट को पहुंचने में, चाहे किसी भी माध्यम से आप भेजें। तो अगर 10 अप्रैल लास्ट डेट है तो कोशिश करके कैसे भी 5 अप्रैल, ज़्यादा से ज़्यादा 6 अप्रैल तक अपने डॉक्यूमेंट को बाय पोस्ट भेज दीजिएगा। ईमेल तो कुछ ही सेकंड में पहुंच जाता है, लेकिन जो बच्चे बाय पोस्ट भेजना बाय वाले हैं उनके लिए बता रहा हूं कि 2 से 4 दिन पहले नहीं बल्कि 4 से 5 दिन पहले डॉक्यूमेंट को भेजिएगा ताकि समय पर पहुंच जाए, इसका ध्यान रखिएगा। और एक और बात, जिस दिन आप डॉक्यूमेंट बाय पोस्ट करेंगे अपने यहाँ से उसका रिसीविंग मिलेगा, उससे एक ट्रैकिंग आईडी मिलती है, उसको हर दिन चेक करते रहिएगा ताकि आपको मालूम चलता रहे कि आपके डॉक्यूमेंट कहाँ अभी ट्रैवलिंग कर रहा है। और दूसरी बात, डॉक्यूमेंट पोस्ट करने के 2 से 3 दिनों के बाद अपने डिपार्टमेंट में कॉल करके कंफर्म करिएगा कि हमने इस जगह से इस डेट में अपने डॉक्यूमेंट बाय पोस्ट भेजे थे, आपके पास रिसीव हुआ है या नहीं। नहीं तो ऐसा ना हो कि आप भूल जाए डॉक्यूमेंट पोस्ट करके, यूनिवर्सिटी भूल जाए और आपका सिलेक्शन होते होते रह जाए और इंटरव्यू के लिए ना बुलाया जाए, ठीक है। तो इन जानकारियों का ध्यान रखिएगा।
और इंटरव्यू की लिस्ट अभी नहीं आई है, इसका भी ध्यान रखिएगा। और जैसे ही कुछ और नया अपडेट आएगा आपको मैं बता दूंगा। और ज़रूरी जो लिंक है, महत्वपूर्ण जो लिंक है जहाँ से आपको जानकारी प्राप्त हो सकती है, वो सभी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, उसके लिए ये आप बेफिक्र रहिएगा। और सभी को इंटरव्यू के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। और हाँ, एक और चीज़ कि आपको यदि Synopsis बनाने में, SOP बनाने में, PPT बनाने में कोई तकलीफ दिक्कत हो रही है तो ईमेल के माध्यम से मुझसे पूछ सकते हैं। ईमेल पर अपना फ़ोन नंबर दीजिएगा। और कुछ वीडियो मैं बना चुका हूँ पहले से, पुराने वीडियो हैं, उनको भी देख लीजिएगा, आपको थोड़ा हेल्प मिल जाएगा, ठीक है। और मिलता हूँ आपसे पुनः किसी और अपडेट के साथ। सूचना कैसी लगी ये मत बताइएगा मुझको। सूचना को लेकर कोई समस्या हो आपकी, कोई सवाल हो आपका, कोई डाउट हो आपका, या कोई और क्वेश्चन है आपका किसी अन्य विश्वविद्यालय के एंट्रेंस इंटरव्यू के संबंध में, उसको भी करिएगा। और जितना भी वीडियो आपने देखा, वैसे तो वीडियो 10 मिनट का है, आपने चाहे 10 सेकंड देखा हो या 10 मिनट देखा हो या 2 मिनट देखा हो, उन सभी के लिए आप सभी का बहुत बहुत तहे दिल से सलाम है, शुक्रिया है, धन्यवाद है। फिर और लेता हूं मैं आपसे विदा। अपना ध्यान रख लीजिएगा और अपनों का अपने से पहले ख्याल रख लीजिएगा। सवाल करते रहिए, सीखते रहिए। जय हिंद।